पंद्रो दिनों की भीतर दो बड़े ग्रहें दिवाली पर साल का अंतिम सूरे ग्रहें अब क्या महाभारत काल जैसी मचेगी तबाही ग्रहन की वजह से आएगी क्यरसी आफ़र आने वाले आठ महिनों से लेकर आठ सालों का समय क्या देश दुनिया पर पड़ेगा भारी धर्मग्यान पर देखिये चंदुग्रहन से जुड़ी विश्विख्यात सुदर्शन चक्र जोतिशाचारिय श्री संत बेतरा शोकाजी की बड़ी भविश्यवाणी नमस्कार धर्मग्यान से मैं कवितराना और आज मेरे साथ मौझूद है विश्यविख्यात सुदर्शन चक्र जोतिशाचारिय श्री संत बेतरा शोकाजी सबसे पहले तो आपका स्वागत है नमस्कार इस वक्त हम मौझूद है इर्शिकेश के शिफ्फूरी में और यहां से आज हम आपको ये बताने वाले हैं कि 5000 पहले जो ग्रहन की जो सित्या बनी थी महाभारत में और अब एक बार फिर से बन रही है चीहां आपको बतादे कि इस आठ नवंबर को यानि कि देव दिवाली के मौके पर साल का अंतिम चंदर ग्रहन पढ़ रहा है और दिवाली के मौके के आसपासी साल का अंतिम सूरी ग्रहन पढ़ा था और आपको जानकर ताज्यूब होगा कि 15 दिनों के अंदंदर दो ग्रहन इस सरेगा संयोग बनाता और जिसके चलते परिणाम सरूप कुरुशेत्रिक में महाभारत लड़ी गई थी और इसे में आज हम श्री सन्वेतर अशोका जिसे यह पूछेंगे कि अब इस बार के जो यह दो ग्रहन जो पड़े हैं इसका अब क्या बड़ा इफेक्ट होने वाला है क्या इस ग्रहन से हमें आपको दुनिया को देश को क्या डर्ने की ज़रूत है इस ग्रहन का सूतर काल क्या कहता है इस ग्रहन के पीछे की जो जो जोतिश्य महतु है वो क्या कहता है आईए श्री सन्वेतर अशोका जी से जानते हैं बताइए तमशकार देखिए यह जो तो जो उसमें आपका जो चंद्रग्रेन आपका इसका जो इफेक्ट भी हैं पर ब्रहमांड के लिए वेश्व के लिए ये चंद्रग्रेन जो है ठीक विल्कुल वैसा ही है जैसे महाभारत काल में सूर्य और चंद्रग्रेन पंद्रा दिन के टाइम स्पन में होए थे और आपने देखा उन्ही पंद्रा दिन के अंदर सूर्य ग्रहन और चंद्रग्रेन के पंद्रा दिन के अंदर महाभारत हुआ वीच्वाजदा सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्टिव युद्ध था जिसमें आपका उसके बाद आल्मोस्ट पाशान काल आ गया था तो अभी ये ग जो है ये ग्रहन भी लगबग वैसा ही है क्योंकि आप देख लिजेगा इस ताम विष्व में जो है चारो तरफ विष्व यूद के बादल है आपका अमेरिका, चाइना, रूज, यूक्रेन, इसराइल, फिलिस्तिन, उसके बाद कोरिया और हिंदुस्तान पाकिस्तान में ये जो टेंशन है किसी भी टाइंग ये विष्व यूद का रूप ले सकता है तो इस ग्रहन का जो आट-क्यारा दोहजार बाइस को है ये नॉर्स इस्ट इंडिया में देखा जाएगा और इसका इफेक्ट जो है स्पर्ष जो है 14 बज़कर 49 मिनट पर ग्रहन का स्पर्ष स्पर्ष जो है 15-46 मद्य जो है 16-29 और स्माप्द जो है ये 17-12 सत्रा वारा का मतलग पांच बज़के 12 मिनट साइंग और मोक्ष का जो काल है वो है आपका 18 बज़कर ओनेश मिनट ओवराल जो ग्रहन के टाइम पे जो जो प्रिकॉशन्स ली जाती है अगर आप 14-39 से नहीं से कम 16-39 मिनट बज़कर शाम के 4-39 मिनट से लेके 17-12 तक आपको वो सारी प्रिकॉशन्स लेनी चाहिए और मोक्ष काल क्योंकि 18-39 है तो मोक्ष काल पर अगर आप शनान करते हैं तीर्थ पर शनान करते हैं ग्रहन का दान करते हैं यहां में आपको इस ग्रहन के दुश प्र ग्रहन है यह जिस मास में आ रहा हैं कारतिक में हुवा तो इसका जो एफेक्ट भी तुपान से जाणमाल को बहुत बड़ा नुक्सान उगा था फूरी वर्ल्ड में सुमंद्र के किनेल जहां-जहां पर आपके जो कंट्री और शिदीस है तो उनको जो है सुमंद्री उस्पानों से नुक्सान होशकता है वार फल मंगल वळ को होने के करण क्योंकि मंगल सैना पति है अकाल और अगनी कानड का न्ए और यूद का कारण है तो किसी भी टाइम कहीं पर भी यूद से या अगनी के करण या आप funds ऑप की स्थिती अगरन तो मैश है आपका मेश और उसे क्या बोलते हैं तुला राशी के बीच में इसका जो सबसे बड़ा अफ़ेक्ट मैश basie या तुला के मेश boy तुला राशी ud की तुला राशी बीच में तुला के मैश सब्वार के मेश मेरे बीच्छत रखनी र्खनी हैयि वह ग्रहन काल में या ग्रहन वाले दिन, ड्राइब ना करें, घर से बार ना निकलें, घर पे ही रहें, तो उनके लिए वो सुरक्षित रहेंगे, नक्षत्र फल, ये ग्रहन जो है भरनी नक्षत्र में, जिसमें चोरी डिकैती, अपहरन, मास भाख्षी लोग, और अनेतिक कारे में, जो लोग हैं, जो लोग उसमें संगलन हैं, उनको विशेश पीगा की योग हैं, यानि कि जैसा आप अप यूपी में देख रहे हैं कि अभी जो है, गुंडा तत्तो जो है, बिलकुल एक साइट से जो है, मोदी जी और योगी जी के विशेश एफर्ट्स के कारण जो है, यहां से जो जो है, दूबर हो गया है, तो इस ग्रहन का फल ऐसे लोगों के लिए जो है, बहुत ही कस्ट कारण है, बाकि जो है, कुम्ब, मकर और मिथुन राच्छी वालों के लिए यह ग्रहन टोटेलिटी में थोड़ा शुफल कारण रहेगा, बाकि डिपेंड करता है कि उनके जिस भाव में आएगा, जैसे स्पोज आपकी मेश राच्छी है, तो आपका और आपसे सब्तम भाव के बीच में यह ग्रहन का इफेक्ट होगा, मैं एक उधारन दे रहा हूं, जिसमें आपको और आपकी पतनी को इस ग्रहन का वर्स्ट इफेक्ट भुगतना पाड़ेगा मेश और आपके तुला राच्छी वाले जो लोग हैं, तमपती हैं, उनको ग्रहस्त कलेश से बच के रहना, यह ग्रहन जो है, क्योंकि पच्चिस दसको आपका सूर्य ग्रहन था और आपका आठ के आरओ को आपका चंद्र ग्रहन है, यह ग्रहन अगर हम इसको माभारत काल क के साथ में जोड़ती हैं, तो इसका जो वर्स्ट का एफेक्ट है, वो मिनिमम्म एट मन्त तक सब राच्यों को लिए रहेगा, और एट मन्त से एट यर तक एफेक्टिव रहे सकता है, इट डिपेंड्स कि इस दोरान, इस ग्रहन का जो एफेक्ट नेक्स्ट एट मन्त में ह देगा, देखिए मावारत काल से में जो ये ग्रहन था उसने मावारत करवाई, एक कुनबा पूरा का पूरा खतम हो गया, और उसमें कितनी केजुल्टीज हुई, खूनों की नदियां बहीं, कुछ ऐसा ही, इसकी भुविशेवानी मैंने बहुत पहले कर दे थी, जब आप उसके लिए ये भुविशेवानी हो रही थी, कि ये मैक्सिमम पंतरा दिन के अंदर अंदर समापत हो जाएगा, लेकिन मैंने उसमें ये भुविशेवानी की थी, अगर आप शोचल मेडिया पर देखेंगे तो मैंने इसमें बताया था कि इसका वर्स्ट इफेक्ट आपको और रशीय के बीच में जो यूद चल रहा है, वो वर्स पोजिशन में है, नेक्स्ट पी ताइम और जब हमने पुतीन की कुंडली को डिसकस किया था और रशीय की कुंडली को डिसकस किया था, तो ग्रह दशा चुआ के हिसाप से शनी की साड़े सथी के हिसाप से मैंने ये आपका परमानु यूद्ध के जो चांसेस हैं वो हंड़ेड परसेंट थू आपके पुतिन के हूंगी तो ओवराल देखा जाए तो सबसे बड़ी चीज जो है ग्रहन का जो वर्स्ट काला है आठ ग्यारा बाइस से लेके आठ साथ दोहजार सब्ताइस तक पूरे विश्व के के लिए तो उसमें आप यह नहीं कहते कि कौन सी राशी को जो है इसमें अच्छा प्रवह मिलेगे ओवराल में अगर यह इसका वर्स्ट इफेक्ट हमें देखने को मिला तो आप यह मान के चलिए कि यह ग्रहन जो है मानव जाती के लिए बहुत बड़ा नुपसान करने वा आठ ग्यारा से आठ जुलाई 2023 तक और जो लंबा इफेक्ट अगर आप दूर्गम ही देखते हैं तो वो आठ साल तक रहेगा आठ साल तक रहेगा और देखिएगा अगर अगर अटामिक वर हो जाती है जो इस तेम आपका यॉरपन कंट्री में चल रहा है यॉरपन में चल होता है तो उसका इफेक्ट नेक्स्ट एट येर तक यानि की आठ साथ दो हजार एकतिस तक देखने को मिलेगा आप मेरी यूट्यूब पे इलेक्टोनिक मीडिया पे भविश्यों अगर देखेंगे तो उसमें मैंने जो है दो हजार एकतिस का पिरेट जो है तीस से चोंद जो है वो रुद्र की भी इसी चल रही है और ये समय जो है सबसे ज्यादा नाजुक है इसमें धरम-करम पर चलने वाले लोग लोगों को अकल्यान होगा और जो देश धरम-करम को नहीं मानते सिरफ मेटरलिस्टिक वर्ड वाले जो लोग है उनको उसका खाम्याजा सबसे ज्यादा भूगतने को मिलेगा तो ये श्री सन्बेतर अशोकर जी ने ये बताने की कोशिश किये कि किस तरह से इस बार का ये अंतिम चंद ग्रहेंड ना सिर्फ देश के लिए हमारी देश के लिए यानकी भारत के लिए बिल्कि पूरी दुनिया के लिए बहुत ही जादा प्रभावशाली होने वाला है इस ग्रहन से एक विनाशकारी आहट सुनाई दे सकती है आम जन मानस पर इस तरह का किस तरह का प्रभाव पड़ेगा तो उमीद करते हैं कि आपको श्री सन्बेतर अशोकर जी द्वारा दी गई जानकारी उक्योगी साबित हो सकती है और इस पर आप लोगों के क्या राह है कमिन करके जरूर बताएगा इसका मुझे आशी सन्बेतर अशोकर जी को दीजे जाज़न नमस्कार